नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, सदा सलाम, आदाब सभी को। और आज का दिन मंगलमय हो। आज हम पुनः हम जो है आज दसवें दिन आपके साथ उपस्थित है और हम धारा ग्यारह के बारे में बताएंगे, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम का। इससे पहले आप लोग का मैं बता दूं कि बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है। आप लोग बराबर बता रहे हैं कि ये जो हम लोग मुहिम चालू किए हैं कि सभी को ये सोशल मीडिया के माध्यम से कोविड के दौरान हम लोग घर में बैठे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी अपने अधिकारों के लिए ले, और ख़ासकर दिव्यांग ही नहीं, बहुत सारी स्वयंसेवी संस्थाओं का बहुत सारे अभिभावक हमको धन्यवाद दे रहे हैं, तो मुझे अच्छा लग रहा है। मैं चाहूँगा कि ज़रूर आपको अपने कमेंट को हमारे कमेंट बॉक्स में डालें, जिससे कि हम और बेहतरीन तरीके से आपके समक्ष आ सकें। और मैं चलिए तो आज प्रारंभ करते हैं धारा ग्यारह, जो एक्सेसिबल इलेक्शन, मतदान में सुगमता के बारे में बातें करती है। और आपने देखा होगा कि मेरे जब मैं स्टेट कमिश्नर बना 2018 में, तो हम लोगों ने अपने पत्र को हमारे मुख्य आयुक्त चुनाव आयोग भारत सरकार को हम लोगों ने चीफ और बिहार सरकार को भी, सीईओ को, चीफ इलेक्शन ऑफिसर्स को और भारत सरकार मुख्य चुनाव आयुक्त को भी हम लोगों ने पत्र लिखा था कि जो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम की धारा ग्यारह में जो सुगम सरल मतदान के बारे में दिया गया है, उस पर जो है कार्य करने की ज़रूरत है। और उसी साल 2018 में जो 26 जून को हेलन केलर डे को पूरे इंडी, इंडिया में जो जो हमारे जिला निर्वाचन आयोग के जो जिला पदाधिकारी होते हैं या उनके द्वारा मनाया गया और साथ ही साथ उसकी प्रक्रिया प्रारंभ हुई। और आपने देखा होगा कि दिव्यांगजनों के लिए जो अलग से पहचान करवाई गई, उसका ईपिक कार्ड बनाया गया, उसको चुनाव में जो कैसे वोट डालना है तो ईवीएम मशीन के बारे में जानकारी दी गई, उस पर जो स्वीप के माध्यम से काफ़ी जन जागरूकता कार्यक्रम किया गया और मतदान केंद्रों पर व्हील चेयर, ट्राईसाइकिल और एक्सेसिबल इलेक्शन की वो जल्द उसके लिए डेडिकेटेड कॉरिडोर बनाया गया, जो दिव्यांगजनों को घर से उसको लाना है और जल्दी मतदान करके वापस भेजवाने के लिए भी गाड़ी की व्यवस्था की गई। उनके आवश्यकता अनुसार जो है जो सारी मतदान प्रक्रिया को सुगम और सरल बनाया गया। तो आप अपना ज़रूर अपने मताधिकार का प्रयोग भी करें और धारा ग्यारह में आपके अनुरूप आपने देखा होगा कि कोविड के दौरान पोस्टल बैलेट पेपर की भी व्यवस्था की गई थी, जो दिव्यांग व्यक्ति नहीं जा सकते हैं बूथ पर, तो उनके लिए पोस्टल तरीके से अपने घर से जो है पोस्टल के माध्यम से जो है वो मतदान कर सकते हैं। तो आपने देखा धारा ग्यारह में सरल सुगम मतदान है और आपके पास बहुत पावर है। मैं चाहूँगा कि दिव्यांग व्यक्तियों को अगर आठ से दस प्रतिशत पॉपुलेशन जो है दिव्यांग व्यक्तियों को का है, और उसमें अगर साठ साल से ऊपर है तो हर सीनियर सिटीजन भी जो है कि अगर उनको इक्कीस प्रकार के दिव्यांगता का कोई लक्षण तो भी आ जाते हैं, तो बड़ा वर्ग है। और आपके अगर आठ से दस प्रतिशत पॉपुलेशन है तो एक बहुत बड़ा वर्ग है, और आप अगर वोट डालेंगे तो आप एक मायने रखेगा एक सरकार, और आपके वोट से जो आप जो चाहेंगे, जो प्रजातांत्रिक प्रक्रिया है उसमें जो सही चुनाव करने का आपका भी हक है। तो धारा ग्यारह जो है एक्सेसिबल इलेक्शन, और हिंदी में बताएं तो सरल सुगम जो है अनुकूल मतदान, दिव्यांगजनों के अनुकूलन का मतदान के बारे में बताया गया है। और इसके संबंध में हम लोगों ने कई पत्राचार किए हैं। उम्मीद करते हैं जो हमारा कंपेडियम है उसमें आपने पढ़ा भी होगा, और आज हम कंपेडियम में जिससे संबंधित जितने भी पत्राचार किए हैं, जो डायरेक्शन दिए हैं, जो हमने जिला निर्वाचन को, हमारे सीईओ को, और तथा कैसे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन तरीके से इसका उपयोग करना है Section-11 का, और काफ़ी एक कमेटी भी बनाई गई है। आपको मालूम होगा स्टेट लेवल की कमेटी है, जिला लेवल पर कमेटी है, और जो जो हमारा विधानसभा का चुनाव हुआ था तो सब डिवीज़न विधानसभा वाइज भी कमेटी जो बनाई गई है, ये सुनिश्चित करेगी कि रेगुलर मीटिंग भी उसको करना है, तो उस पर काम भी हो रहा है। अभी आने वाले समय में जो नगर निकाय की चुनाव होना है, जिसमें मुखिया, सरपंच और नगर परिषद, जिला परिषद के मेंबर का चुनाव होना है, तो पंचायती पंचायत के इलेक्शन में और नगर निगम के इलेक्शन में ज़रूर आप इसका ध्यान रखें। सुगम सुगम सरल मतदान के बारे में लगातार हमारे चुनाव जो है राज्य निर्वाचन पदाधिकारी उस पर काम कर रहे हैं। तो हमको लगता है कि जितनी भी चुनाव की प्रक्रिया है सभी में धारा ग्यारह के बारे में स्पष्टता है, और धीरे धीरे और इस पर बेहतरीन तरीके से काम किया जा रहा है, मैपिंग किया जा रहा है हमारे पंचायत लेवल पर कि कहाँ कहाँ दिव्यांगजन उनकी क्या क्या आवश्यकता है, उनको लाने ले जाने की क्या क्या व्यवस्था हो सकती है। तो एक बहुत बड़ा हथियार आपके पास है प्रजातंत्र में कि आप धारा ग्यारह का उपयोग करें। आपको लगता है कि कोई चीज़ आपकी पिछले इलेक्शन में आपका कोई रह गया है, कि आप कोई ग्रीवांसेज रह गए, तो ज़रूर आप हमारे सीईओ को लिखें, चीफ इलेक्शन ऑफिसर को, या हमारे अभी जो पंचायती राज में जो हमारे राज्य निर्वाचन आयोग है उनको आप पत्र लिखे, भारत सरकार को भी लिख सकते हैं, हमारे जिला पदाधिकारी को लिख सकते हैं, हमारे एसडीओ को लिख सकते हैं, बीडीओ को लिख सकते हैं, और राज्य आयुक्त कार्यालय को भी लिख सकते हैं। अगर आपको पिछले चुनाव, क्योंकि अभी जस्ट प्रारंभ ही हुआ है, तो लोकसभा विधानसभा का चुनाव हुआ है दोनों जगह, हम लोगों ने काफ़ी पर्सनली रूप से इसको मॉनिटरिंग किया है। अभी और शुरुआती स्टेज है, थोड़ा सा और समय लगेगा, लेकिन हमको लगता है जो पंचायती राज का जो इलेक्शन होना है, पंचायती इलेक्शन में हमको लगता है और बेहतरीन तरीके से इस पर आप लोगों को और सरल सुगम मतदान जो धारा ग्यारह में दिया हुआ है उसको एक्सरसाइज करने का, उसको उपयोग करने का आपको मौका मिलेगा। तो इसी के साथ आप संबंधित पत्राचार की भी कॉपी आपको संलग्न किया जा रहा है और उम्मीद करते हैं धारा ग्यारह जो आने वाले समय में आपके लिए भी जो है क्योंकि सरल और सहज सुलभ मतदान की प्रक्रिया में भागीदारी आपका ज़रूरी है। हम लोग चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट दिव्यांग जो है अपने मत आने वाले चुनावों में अपना मताधिकार का प्रयोग करें, जिसमें उनको दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम की धारा ग्यारह में पूरी उनके अधिकार प्रदत्त है। तो उम्मीद करते हैं आपको Section-11 के बारे में अच्छे से मालूम होगा। हम लगातार इस पर आएंगे और, और, और भी चर्चा करेंगे। फिर तब तक के लिए विदा लेते हैं और फिर पुनः कल मिलते हैं एक नई धारा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।